नमस्कार चिल्ड्रन, आज हम लोग एक नया चैप्टर शुरू करते हैं। चैप्टर का नाम है Manviya karuna ki divya chamak, जिसके राइटर हैं सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। लेखक का जन्म सन 1927 में जिला बस्ती, उत्तर प्रदेश में हुआ। उनकी शिक्षा इलाहाबाद विश्वविद्यालय से हुई। वे अध्यापक, आकाशवाणी में सहायक प्रोड्यूसर, दिनमान में उप संपादक और पराग के संपादक रहे। मैं एक बात आपको यहाँ बता दूँ कि दिनमान और पराग दोनों ही अपने समय की बहुत अच्छी पत्रिकाओं में से गिनी जाती थी। सर्वेश्वर बहुमुखी प्रतिभा के साहित्यकार थे। वे कवि, कहानीकार, उपन्यासकार, निबंधकार और नाटककार थे। मीन्स उन्होंने इन सभी क्षेत्रों में हिंदी में अपना योगदान दिया। सर्वेश्वर दयाल जी की प्रमुख कृतियाँ या रचनाएँ हैं काठ की घंटियाँ, कुआनो नदी, जंगल का दर्द, खूंटियों पर टंगे लोग, पागल कुत्तों का मसीहा, सोया हुआ जल, ये दो उनके उपन्यास हैं। लड़ाई कहानी संग्रह है और बकरी उनका नाटक। भौं भौं खो खो, बतूता का जूता, लाख की नाक आदि उनके बाल साहित्य मीन्स बच्चों के लिए लिखी हुई कुछ रचनाएँ हैं। चर्चे और चरखे उनके लेखों का संग्रह है। खूंटियों पर टंगे लोग पर उन्हें साहित्य अकादमी का पुरस्कार भी मिल चुका है। सर्वेश्वर की पहचान मध्यवर्गीय आकांक्षाओं के लेखक के रूप में की जाती है। मध्यवर्गीय जीवन की महत्वाकांक्षाओं, सपनों, संघर्ष, शोषण, हताशा और कुंठा का चित्रण उनके साहित्य में मिलता है। मीन्स मध्यम वर्गीय जीवन के ऊपर उन्होंने ज़्यादा लिखा है कि मध्यम वर्गीय जीवन, मध्यम वर्गीय लोग उनकी किस प्रकार की महत्वाकांक्षाएँ होती हैं और उनको अपनी उन महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने के लिए किस तरह से संघर्ष करना पड़ता है, हताशा का सामना करना पड़ता है।
सर्वेश्वर जी स्तंभकार थे और चर्चे और चरखे नाम से दिनमान में जो स्तंभ लिखते थे उसमें बेबाक सच कहने का साहस दिखता था। मीन्स वो अपनी बात को कित, कितनी बेबाक रूप से या कहें बिना निर्भी निर्भय होकर के लिखते थे, ये उसमें दिखाई देता था। उनकी अभिव्यक्ति में सहजता और स्वाभाविकता है। अब यहाँ हम लोग पढ़ते हैं कि उनकी रचना जो आप पढ़ने जा रहे हो, मानवीय करुणा की divya chamak, उसके बारे में। संस्मरण स्मृतियों से बनता है। संस्मरण भी एक प्रकार की हिंदी की विधा है। मीन्स हिंदी गद्य संस्कृत संस्मरण विधा में भी लिखा जाता है। सो ये जो चैप्टर है वो संस्मरण विधा में ही लिखा हुआ है। संस्मरण मीन्स अपनी स्मृतियों के आधार पर जब लिखा जाता है उसे संस्मरण कहते हैं। सो संस्मरण स्मृतियों से बनता है निश्चित रूप से, और स्मृतियों की विश्वसनीयता उसे महत्वपूर्ण बनाती है। मीन्स वो स्मृतियों में कितनी सच्चाई है, कहीं हम उसे कुछ भूल भाल तो नहीं गए, तो ये बात उसे महत्वपूर्ण बनाती है। फादर कामिल बुल्के जो जिनके ऊपर ये चैप्टर है, वो एक फादर थे, नाम था उनका कामिल बुल्के, पर लिखा सर्वेश्वर का यह संस्मरण इस कसौटी पर खरा उतरता है। अपने को भारतीय कहने वाले फादर बुल्के जन्मे तो बेल्जियम के रैम्स चैपल शहर में, जो गिरजों, पादरियों, धर्मगुरुओं और संतों की भूमि कही जाती है। ये रैम्स चैपल शहर की जो विशेषताएँ हैं, क्या विशेषता है कि वो गिरजों मीन्स चर्चेज, पादरियों फादर्स, धर्मगुरु और संतों की भूमि कही जाती है। परंतु उन्होंने अपनी कर्म भूमि भूमि बनाया भारत को। मीन्स वहाँ पे वो अपने जन्मस्थल पर रहकर भी वो ये सब कर सकते थे, फादर बन सकते थे, अपने अपना धर्म वहीं पर रह करके वो कर सकते थे, लेकिन फिर भी वो भारत आए और भारत में ही उन्होंने अपना काफ़ी समय बिताया। फादर बुल्के एक संन्यासी थे, परंतु पारंपरिक अर्थ में नहीं। पारंपरिक अर्थ में किस प्रकार से नहीं, वो जब हम लोग चैप्टर पढ़ेंगे तो हम बताएँगे।
सर्वेश्वर का फादर बुल्के से अंतरंग संबंध था, जिसकी झलक हमें इस संस्मरण में मिलती है। लेखक का मानना है कि जब तक राम कथा है, इस विदेशी भारतीय साधु को याद किया जाएगा। अब राम कथा से इस विदेशी साधु का क्या संबंध रहा है कि जो जब तक राम कथा रहेगी तब तक उनको याद किया जाएगा, तो ऐसा उनका क्या अंतरंग संबंध है राम कथा के साथ, ये हम जब चैप्टर पढ़ेंगे तब विस्तार से बताएंगे। उन्हें हिंदी भाषा और बोलियों के अगाध प्रेम का उदाहरण माना जाएगा और हिंदी भाषा के प्रति भी उनकी जो अगाध श्रद्धा थी वो भी हमको इस चैप्टर में पढ़ने को मिलेगी। सो स्टूडेंट्स, फ़िलहाल मैं यहीं रोकती हूँ। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन करेंगे। नमः शिवाय।